जो इंडिया घटक दलों की मीटिंग हुई वो भी गठबंधन को उसके स्वरूप को लेकर, लेकिन आपके कई जो कांग्रेस के लोकल जो नेता हैं वो इसके खिलाफ बयान दे रहे हैं कि आम आदमी पार्टी से गठबंधन नहीं होना चाहिए।
देखिए, जितने भी सांसद हैं, इंडिया अलायंस के कह लीजिए या नॉन ट्रेजरी बेंचेस वाले, वो तमाम लोग आज इसी एक राय के हैं कि इस प्रकार के अध्यादेश नहीं लाने दिए जाने चाहिए। और उनका मकसद मात्र दिल्ली में सरकार की रक्षा करना या दिल्ली में चुनी हुई सरकार की शक्तियाँ कायम रहें, ये नहीं है। वो एक बहुत ही बड़े और महत्वपूर्ण परिप्रेक्ष्य से इस पूरी गतिविधि को देख रहे हैं और वो है भारत देश का परिप्रेक्ष्य। दिल्ली में तो ये मात्र प्रयोग है, ये एक एक्सपेरिमेंट है। अगर दिल्ली में ये एक्सपेरिमेंट सफल हो जाता है तो इस प्रकार के अध्यादेश, इस प्रकार के बिल्स और कानून पूरे देश भर में गैर भाजपा राज्यों में लाकर एक एक करके हर चुनी हुई सरकार से उसके सब्जेक्ट्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, उसके अधिकार क्षेत्र में आने वाले जितने भी विषय हैं उनको एक एक कर कर छीन लिया जाएगा, ले लिया जाएगा और केंद्र में लीन कर दिया जाएगा।
लेकिन बड़ा सवाल
ये बड़ा साफ नजर आता है और इसीलिए मेरे नेता आदरणीय अरविंद केजरीवाल जी ने एक महत्वपूर्ण बात कही थी कि ये अध्यादेश और इस अध्यादेश को हराने की जो लड़ाई है ये 2024 का सेमीफाइनल है। अगर सेमीफाइनल जीतेंगे तभी फाइनल के लिए हम लोग क्वालिफाई करेंगे।
जी, लेकिन बड़ा सवाल ये कि ये गठबंधन का स्वरूप है, कांग्रेस को जो लोकल नेता वो बोल रहे हैं कि हम मल्लिकार्जुन खड़गे से मिलेंगे, बात करेंगे कि आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन न करें।
देखिए, कांग्रेस के भीतर का मामला है। कांग्रेस अपना ये जो इस प्रकार की कांग्रेस के बीच में जो आवाज़ें उठ रही हैं उससे कांग्रेस जूझे, कांग्रेस को फैसला लेना है, उस पर हम कौन होते हैं किसी प्रकार की किसी को हिदायत देने वाले। लेकिन मुझे लगता है कि मोटे-मोटे तौर पे उस दिन जब बेंगलोर में भी बैठक हुई, मैं उस बैठक में मौजूद था, उस कमरे में मौजूद था, वहाँ पे नेताओं की तमाम जो बड़े-बड़े जनप्रतिनिधि पहुँचे थे उन सबकी एक ही राय थी और राय ये थी कि व्यक्तिगत महत्वाकांक्षाएँ, मतभेद और मनभेद, ये म से शुरू होने वाले तीन महत्वपूर्ण शब्द, मनभेद, मतभेद और महत्वाकांक्षा, इन तीनों को दरकिनार कर कर देश को बचाने के लिए सबको साथ आना होगा। और देश पर महँगाई का आक्रमण हुआ है, देश इस समय बेरोजगारी की चुनौती से जूझ रहा है, एक निकम्मी सरकार, एक निर्दयी सरकार के आक्रमण से देश बचने का प्रयास कर रहा है। देश को बचाने के लिए जनप्रतिनिधि जन आवाज सुनकर साथ आए हैं और मुझे लगता है कि इसका निष्कर्ष जो निकलेगा वो बहुत अच्छा निकलेगा। 77 के दौर में भी ऐसा ही हुआ था। इंदिरा गांधी जी की एक बहुत ही शक्तिशाली सरकार को हटाने के लिए कई राजनीतिक दल, विपरीत विचारधारा के राजनीतिक दल, जनता पार्टी से लेकर वामपंथी, कम्युनिस्ट से लेकर सोशलिस्ट, सब एक छतरी के नीचे आए थे क्योंकि उस समय की मांग थी कि एक एक डिक्टेटर सरकार को हटाना है। आज भी उसी प्रकार की एक डिक्टेटर सरकार हमारे देश पर।